एक स्टेज पे आ जाते हैं जब उनको लोग आदर्श मानने लगते हैं तो खेसारी जी के लिए शायद ये बात चाची की बाची सपनवा में आती ये शायद अच्छा नहीं लगा। मेरा कैरियर का शुरुआत फर्स्ट मूवी ही खेसारी जी के साथ हुई थी, जो लहू के दो रंग मंजुल ठाकुर जी डायरेक्टर थे, हंसुआ, बहुत हिट कैरेक्टर मेरा था हंसुआ। आपको आदर्श मान रहे हैं, वो जब आपको देख के इस लेवल पे आ रहे हैं तो एक उनके दिमाग में थिंकिंग में रहता है यार कि कहीं ना कहीं ये इस तरह से गाना गा के इतने बड़े स्टार हो गए तो हम भी हो सकते हैं। बट
नमस्कार, मैं नीजू और स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल भोजपुरी गॉसिप पे। तो जी हां, चटपटी और मज़ेदार बातें हमेशा लेके आता हूं और आज एक बार फिर से चटपटी और मज़ेदार बातें लेके आ चुका हूं। जी हां, आपको बता दूं कि एक ऐसे विलन जिन्होंने ना जाने कई सारी फिल्मों में हमेशा डिशुम डिशुम फाइट करते हुए नजर आते हैं और दमदार अभिनय से सभी भोजपुरी दर्शकों का दिल जीतते हैं। और आज हमारे कैमरे पर यानी कि भोजपुरी गॉसिप के चैनल पर पहली बार रूबरू हुए हैं, तो उनसे जानेंगे, उनकी उनके साथ मस्ती करेंगे और उनके फिल्म के बारे में जानेंगे। लेकिन उससे पहले अपने चैनल पर स्वागत करते हैं। भैया जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर।
नमस्कार, मैं हूं Prem Dubey, प्रणाम सबको करता हूं और कहीं ना कहीं इस समय सावन का महीना भी आ रहा है, सभी दर्शकों को मैं ढेर सारी बधाई देना चाहता हूं सावन के महीने में। बताइए, मैं ठीक हूं एकदम,
कैसे भैया, क्या कर रहे हैं आजकल?
बस फिल्म फिल्म खेल रहा हूं।
फिल्में फिल्में कौन कौन सी फिल्में कर चुके हैं अभी लॉकडाउन में की है आपने?
फिल्म तो अभी लॉकडाउन में तो अभी मैंने पहली फिल्म बलिया में करके आया, उसका फिल्म का नाम नहीं था, डायरेक्टर थे अजय झा जी और प्रेम सिंह हीरो थे, श्रुति राय हीरोइन थी।
ओके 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 हम्म
तो उसके बाद अभी जस्ट फिर बस्ती जाना है, अजय जी की पिक्चर है, तो उसके बीच में ही आप मिल गए मुझे।
हम्म अच्छा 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 मतलब लॉकडाउन के बाद जो काम धंधा कम हो गया था वो कहीं ना कहीं इंडस्ट्री खुल चुकी है अब ये।
खुल चुकी है, बहुत ज़ोर से खुल चुकी है, मतलब जो लग रहा था लोग परेशान थे, सारे एक्टर मतलब घर बैठे हुए थे, अभी जिस लॉकडाउन के बाद जो इंडस्ट्री चालू हुई है धड़ाधड़ चालू हुई है, मतलब बहुत अच्छी इंडस्ट्री ग्रोथ कर रही है।
हम्म
पिछले लॉकडाउन में जिस तरह से कोरोना के बाद शूटिंग चालू हुआ था, आप भी कहीं ना कहीं जानते होंगे कि इतनी शूटिंग चालू हुई थी कि हम लोग खुद नहीं समझ पा रहे थे कि इतना कैसे ज़्यादा हो रहा है। और सेम इस बार भी वही स्थिति है, लॉकडाउन के बाद जैसे ही खुला है शूटिंग इफरात चालू हो गई है पूरा।
एकदम चालू हो चुका है।
हम्म।
भैया बात करेंगे, एक विवाद चल रहा है इंडस्ट्री में, आप काफ़ी सालों से हैं इंडस्ट्री में और बहुत अच्छी तरीके से इंडस्ट्री को समझते भी हैं। khesari lal Yadav जी के साथ आपने फिल्में किए हैं और कहीं ना कहीं उनके साथ ही करियर की शुरुआत की है। खेसारी जी की एक गाना आता है, चाची के बाची सपनवा में आती है। आप Prem Dubey इस चीज़ को कैसे देखते हैं?
देखिए, आप बहुत अच्छी आपने मतलब बात पूछे भाई। मैं यही बताना चाहूँगा कि मैं पहले नंबर तो विवाद से बहुत दूर रहता हूँ, किसी के बारे में ना मैं कभी ज़्यादा बोलता हूँ ना कुछ कहता हूँ, आप तो जानते हैं मुझे, मैं बहुत दूर रहता हूँ ये सब चीज़ों से। लेकिन ये बात ज़रूर कहूँगा कि खेसारी जी के साथ मैंने बहुत सारी फिल्में की, मेरा करियर का शुरुआत फर्स्ट मूवी ही खेसारी जी के साथ हुई थी, जो लहू के दो रंग मंजुल ठाकुर जी डायरेक्टर थे, हंसुआ, बहुत हिट कैरेक्टर मेरा था हंसुआ। तो खेसारी जी इतने बुरे नहीं हैं जितना लोग उनको बुरा बोल रहे हैं, उनके बारे में जितना लोग गंदा बोल रहे हैं। हाँ, मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि खेसारी जी उस दरमियान में गाने तो सब गंदा गाते हैं गा लेकिन गाना गाने के बाद एक स्टेट पे जो आ जाते हैं, एक स्टेज पे आ जाते हैं, जब उनको लोग आदर्श मानने लगते हैं, तो खेसारी जी के लिए शायद ये बात चाची की बाची सपनवा में आती, ये शायद अच्छा नहीं लगा मुझे व्यक्तिगत।
अच्छा, क्योंकि अ, क्योंकि खेसारी जी को लोग आदर्श मानते हैं और उनके गाने को लोग हमेशा सुनते हैं और ख़ास करके भोजपुरी वर्ग, तो कहीं ना कहीं ये भोजपुरी की छवि अश्लीलता का जो आरोप है वो कहीं ना कहीं दिख रहा है समाज पे।
समाज पे तो एकदम दिख रहा है। देखिए, जब आपको कोई भी आदर्श मानने लगे, युवा पीढ़ी, यूथ या जो भी हमारे स्टार आने वाले हों, चाहे वो हीरो हो, हीरोइन, एनी वे जो भी एक्टर आ रहे हैं आज आपको आदर्श मान रहे हैं, वो जब आपको देख के इस लेवल पे आ रहे हैं तो एक उनके दिमाग में थिंकिंग में रहता है यार कि कहीं ना कहीं ये इस तरह से गाना गा के इतने बड़े स्टार हो गए तो हम भी हो सकते हैं, बट वो स्टेट पे पहुंच जाने के बाद नहीं होना चाहिए। तो अब हमें जो बोलना चाहिए, मैं ये जो कहना चाह रहा हूँ कि शायद अब खेसारी जी को इस तरह से गाने नहीं गाना चाहिए। खेसारी जी नहीं, यानी वे जितने भी हमारे स्टार, बड़े स्टार हैं, जिनको हम लोग आदर्श मान रहे हैं, जिनको लोग आदर्श मान रहे हैं, उनसे मेरा यही हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है, प्लीज़ ऐसा गाना ना गाएं कि आने वाली पीढ़ी या आने वाले जो भी मुंह उठा के भोजपुरी के बारे में बोल देते हैं अश्लील अश्लील, उनकी बोलतियाँ बंद कर दें बस।
क्योंकि खेसारी जी हमेशा लोगों की मदद करते हैं, इंडस्ट्री में भी करते हैं और लोगों को, आम फैंस को भी मदद करते हैं, तो क्या उन्हें टारगेट किया जा रहा है अश्लीलता को लेकर? कहीं बड़े स्टार है कहीं, इसीलिए तो कहीं वो टारगेट नहीं हो रहे इस पूरे जो अश्लीलता का विवाद है, कुछ ऐसा?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। खेसारी जी शुरू से ही बहुत अच्छे इंसान हैं और आज भी अच्छे इंसान हैं। देखिए, उनका फ़र्ज़ है, मैं जानता हूँ, उनके साथ रहा हूँ, सबकी सपोर्ट करते हैं, बहुत अच्छा सपोर्ट करते हैं, जितना जिससे हो सकता है भाई हर एक्टर सपोर्ट कर रहे हैं। बट खेसारी जी को इसलिए टारगेट कर लिया जाता है, कहीं ना कहीं जैसे खेसारी जी का कोई ना कोई गाना आ ही जाता है। जैसे ये आप ही बता दीजिए कि चाची की बाची, बहुत सारी बाची सपनवा में आती, ये आती वो आती, देश भर का गाए, तो ये बहुत गलत हुआ है, जो भी हुआ है गलत हुआ है। खेसारी जी ने लाइन गाना तो गलत गाया, प्लस उतार भी दिए हैं चैनल पे, शायद अब गाना नहीं है, उन्होंने चीज़ों को समझा और उन्होंने उसको हटवा भी दिया। उसके विरोध में बहुत सारे नए नए सिंगर गाना गाना शुरू कर दिए खेसारी जी के बेटी के ऊपर, इनके बेटी के ऊपर, तो शायद ये बहुत गलत है, ये नहीं होना चाहिए था।
तो कहीं ना कहीं उन जो तमाम यूट्यूबर आते हैं जो इस तरीके से, या सिंगर आते हैं, खास करके सिंगर जिन्होंने खेसारी जी के बेटी के ऊपर गाना गाया है, तो क्या नहीं लगता उनकी मानसिकता दिवालिया हो चुकी है या फिर इस तरीके से?
नहीं, उनका मानसिकता दिवालिया नहीं, उनके दिमाग में है कि खेसारी जी एक स्टार हैं, स्टारडम है, इनके नाम के, इनकी बेटी के नाम पे या इनको लेके मैं अगर कोई भी गाना गाऊंगा तो चर्चा का विषय बने, मैं भी शायद इनकी तरह स्टार बन जाऊं। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अब ऐसा नहीं है, किसी के ऊपर फूहर पातर गा के आप स्टार नहीं बन सकते हैं। समय अब अलग हो चुका है, कुछ अलग गाइए, कुछ अलग करिए, कुछ अलग लेके आइए। तो ये जो भी हो रहा है सब गलत हो रहा है। मैं ये ये मतलब अश्लीलता को लेके जो भी हो रहा है बहुत गलत हो रहा है। तो मैं सारे भी जितने भी हमारे स्टार हैं भोजपुरी के, मैं सबसे यही बार बार अनुरोध करता हूं कि प्लीज़ अब कुछ नया लाइए, बंद करिए, ताकि युवा पीढ़ी ये कदम ना उठाए।
भैया आप बात करेंगे आपकी आने वाली फ़िल्मों की, कौन-कौन सी फ़िल्में आपके लॉकडाउन के बाद मतलब स्टार्ट होने वाली है या फिर आपने कर रहे हैं?
लॉकडाउन के बाद मेरी फ़िल्में आने वाली है बहुत। अभी एक ट्रेलर रिलीज़ हुआ है सरफरोश का और डोली आ रही है। बहुत सारी फ़िल्में हैं, अभी एक लेटेस्ट बलिया में करके आया हूँ। फ़िल्मों तो मेरी है करीब सोलह फ़िल्में आने वाली हैं, नाम सबका मुझे याद नहीं है, तो एक दो का नाम याद है। और ये बहुत सारी फ़िल्में हैं, नाम भूल रहा हूँ मैं।
क्या कहना चाहेंगे अपने फैंस को जो आपको प्यार करते हैं, एकदम विलन वाले स्टाइल में ज़रा अपने फैंस को एक मैसेज।
विलेन वाली स्टाइल तो मेरी रहती है, विलेन से ज़्यादा विलेन कॉमेडी स्टाइल रहती है। मेरे सभी दर्शकों से मैं हाथ जोड़कर अनुरोध कर रहा हूं कि प्लीज़ जैसे आप लोग मुझे लाइक करते हैं, प्यार दे रहे हैं, वैसे देते आइए और सारा प्यार दीजिए मैं, ताकि और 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 अच्छी अच्छी फिल्में एज ए कॉमेडी विलेन और कॉमेडी लेके आप लोगों के सामने आऊँ। मुझे बहुत सारा प्यार आप लोग दीजिए।
Thank you भैया।
नमस्कार।